दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं extension board, जो कि बिल्कुल बेस्ट मटेरियल से बना हुआ है, कबाड़ के सामान से बना हुआ है। और इसको आप भी अपने घर पे बना सकते हैं, जो कि मार्केट से बहुत ही अच्छा होता है, टिकाऊ और मजबूत बनाने वाले हैं। इसमें आपको स्विच सॉकेट ख़रीदना होगा मार्केट से और कुछ नहीं लेना होगा, आप उसको घर पे ही बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए हमें लेना होगा पाइप का टुकड़ा, जो किसी के यहाँ भी मिल जाता हो, जो ख़राब होगा। और इस पाइप को ले लेंगे और इसको कोशिश करेंगे इसको सीधा काटने की, तो इसको मार्किंग कर लेंगे हम पहले। तो जो ख़राब टुकड़ा है वहाँ पर उसको हम निकाल देंगे यहाँ से। तो देखिए हमने यहाँ पे जो आरी ब्लेड होता है, एक्स्ट्रा ब्लेड होता है, उससे इसको काट लेना होगा, बहुत ही आसानी से ये कट जाता है। तो देखिए कटने के बाद जो है वो हमारा पाइप जो है इस प्रकार का हो गया है। तो इसको हम साफ़ कर लेंगे और इसको करेंगे गैस पर गर्म। गैस पर इतना गर्म कर लेंगे इसको कि ये मुलायम हो जाता है, बिल्कुल मुलायम। और फिर क्या करेंगे, इस एक प्लेन लकड़ी का वो लेंगे टुकड़ा, उससे इसको इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये एक प्लेट टाइप मतलब एक सीट बन जाएगी। और इसको जहाँ जहाँ थोड़ा रह गया तो वहाँ दोबारा कर लेंगे उसको और अच्छे से ये सीट हमारी कंप्लीट हो गई है। तो अब हमें क्या करना होगा, इस सीट को बीच से मार्क करना होगा। तो ये सीट जो है वो हमारी 200 सौ mm की है, तो हमने 100 सौ mm के इसको बीच में मार्किंग कर ली है और हम इसको बीच से काट लेंगे। तो काटने के लिए हमारे पास जो है वो हेक्सा ब्लेड का इस्तेमाल करेंगे और ये हमारा बाईस है जो हमने खुद बनाई है। तो चलिए अब हम इसको हेक्सा ब्लेड से इस सीट को बीच में से काट लेंगे। इसको बिल्कुल सीधा काटना होगा, इसीलिए हमने पहले मार्किंग की और हम इसको अब बिल्कुल ही सीधा काटेंगे। तो हम आपको सब कुछ बिल्कुल डिटेल में बताने वाले हैं इसको बिल्कुल स्टार्टिंग से, जो आप इसको आराम से घर पे बना सकते हैं और मार्केट से भी मजबूत। तो देखिए दोस्तों, ये जो लकड़ी है, ये जो होर्डिंग्स होती हैं, जो ख़राब होर्डिंग, जो इलेक्शन वगैरह या कुछ भी होर्डिंग है, वो ख़राब हो जाती हैं। कोई भी अच्छी होर्डिंग ना निकालें किसी की लगी हुई, जो बिल्कुल ख़राब है उसमें कुछ भी नहीं लगा है, वो वाली होर्डिंग निकाल लें और उसकी जो लकड़ी है उसको इस प्रकार से नाप लें और इसकी अच्छे से मार्किंग करके इसको बराबर काट लें। तो इसकी मार्किंग कर लेनी होगी और हमें इसके साइड वाले छोटे पीस हैं उसकी भी दोनों की मार्किंग कर लेनी होगी। तो हमारे पास ये लकड़ी एक्स्ट्रा है तो इसमें से हम इसकी मार्किंग कर लेंगे, सही सही लकड़ी इसको यूज़ कर लेंगे। तो इसमें आप लकड़ी दूसरी भी यूज़ कर सकते हैं, जो आप काट लें, अगर आपके पास इस प्रकार की लकड़ी है तो उससे भी काट सकते हैं। तो देखिए इसको क्या करना है, जितनी हमारी लकड़ी चौड़ी है इसको मार्क कर लेना होगा। सभी लकड़ियों को जितनी भी हमने पीस लिए हैं उन पर इस प्रकार से मार्किंग कर लेनी होगी, जितनी भी हमारी लकड़ी की चौड़ाई है। तो उसकी चौड़ाई के हिसाब से ही इसको मार्क किया जाता है, जिससे हमारा जो बोर्ड है वो बिल्कुल एक सा बनता है, सही बनता है।
तो देखिए इस प्रकार से काट लेने से इसको हमें क्रॉस में मार्किंग कर लेना है, इधर से काटना होगा। तो जो अंदर के साइड होता है, अंदर का पोर्शन होता है, वो हमें उसका टुकड़ा जो है ये कोना काट के फेंकना है। और सभी चारों लकड़ियों का इस प्रकार से हमें दोनों साइड के जो अंदर के कोने हैं उनको काटना है। तो उसकी इस प्रकार से मार्किंग कर लेंगे। और मार्किंग करने के बाद देखिए इस प्रकार से इसको एक लकड़ी को लेंगे और हम ये बाई से इसमें हम फिक्स करेंगे और इस प्रकार से इसके जो कोना है वो निकाल लेंगे, काट देंगे। तो इसी प्रकार से हमें सभी लकड़ियों के कोने को काटना है। देखिए अंदर अंदर वाले जो पोर्शन है, कोने हैं, उनको हमने इस प्रकार से काट लिया है और सबको इसी प्रकार से काट लेना होगा जो कि सेंटर में रहे। जितनी अच्छी आपकी मार्किंग होगी और आप जितना अच्छा काटेंगे उतना अच्छा आपका बोर्ड बन के तैयार होगा। तो देखिए हमने इस प्रकार से इसको काट लिया है चारों लकड़ियों को। अब हमें इसको बोर्ड को फिक्स करना है कि कैसे करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से जब हम फिक्स करेंगे तो जो बोर्ड है वो हमारा बिल्कुल फिक्स आ रहा है, जिससे हमारी मार्किंग अच्छी थी। तो देखिए जो लकड़ी है, जो सीट बनाई थी हमने, वो बिल्कुल फिक्स आ रही है। तो अब हम चलिए बोर्ड को कर लेते हैं फिक्स, जो कील से, इसकी कील की मदद से कर लेते हैं। जो छोटी वाली कील है आप ले सकते हैं। तो इसको पहले क्या करेंगे, जो छोटी वाली लकड़ी है उस पर इसको ठोक लेंगे दोनों साइड, जिससे जो थोड़ी सी नोक है उसकी दूसरी साइड निकल आए। तो इसके बाद क्या करेंगे, एक लकड़ी को सीधा ऐसा खड़ा करेंगे और उसके बाद इसको थोड़ा ऊपर एक्स्ट्रा साइड में निकाल के रखेंगे, जिससे हम ठोकेंगे तो थोड़ी अंदर चली जाए, वो अंदर चली जाती है। तो इस प्रकार से इसको फिक्स कर लेना होगा। तो चारों दोनों साइड की लकड़ियों को इस प्रकार से ठोक लेना होगा, जिससे जो हमारा बोर्ड है वो बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए हमारा जो बोर्ड है वो बन के कंप्लीट हो गया है। और ये जो सीट है इस पर हमें जो कील्स हैं, जो छोटी वाली कील्स हैं, इसको लगा लेना होगा। ये कील्स भी आपको आसानी से मिल जाएंगी, तो आप छोटी ही कील लें। और सीट में क्या करें, जो गर्म कील करके इसमें पहले होल कर लेंगे और फिर इसके बाद लकड़ी में तो आसानी से ठुक जाती है, तो आसानी से उसको लगा लेंगे। तो देखिए अब जो है दूसरी सीट है उस पर हमें जो स्विच सॉकेट जितने भी हम लगाना चाहते हैं उसकी मार्किंग कर लेंगे। तो मार्किंग देखिए इस प्रकार की जाती है कि जो अंदर साइड, जो स्विच के अंदर जाना, हमारे सीट के अंदर जाना है जो पोर्शन, उसको उतना ही हमें काटना पड़ता है, तो उसकी मार्किंग करनी होती है। तो इस प्रकार से इसकी मार्किंग कर लेते हैं। देखिए इस प्रकार जो है जो सीट है, ये वाली जो स्विच का जो पोर्शन है इधर से नीचे साइड, इस साइड हिस्सा लेंगे और इस साइड इतनी मार्किंग कर लेनी होती है हमें अंदर की साइड। तो मार्किंग करके इस प्रकार से हम इस पर निशान बना लेते हैं। अब इसमें हमें इस सीट को अंदर से काटना है, तो ये देखिए इस पर हम क्या करेंगे, काटने के लिए ब्लेड के लिए जगह बनानी है, तो इस प्रकार से इसमें होल कर लेंगे, जिससे आसानी से हो जाती है। आप गर्म करके भी कर सकते हैं, जो बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। तो इस प्रकार से होल कर लेंगे तो इसमें जगह बन जाएगी, हमारी जो हेक्सा ब्लेड है वो इसके अंदर चला जाए। फिर हम क्या करेंगे, इसको सीट को पूरी तरह से अंदर से चारों साइड से काट लेंगे, जो कि बिल्कुल फिक्स रहती है हमारी, फिक्स मार्किंग कर लेंगे तो इसको अच्छे से काट लेंगे।
अब क्या करेंगे, इसमें जो स्विच सॉकेट हैं जितने भी हम यूज़ करना चाहते हैं और जैसे भी स्विच हमें कहाँ लगाना, सॉकेट कहाँ लगाना, वो अपने हिसाब से आप यूज़ करते सकते हैं। और फिर इसको एक सा कर लेंगे और फिर इसके लिए जो कसने के लिए, स्क्रू कसने के लिए जो होल किए जाते हैं उसकी मार्किंग कर लेंगे। तो सबको एक साथ बिठा के उसको फिक्स करके उसकी मार्किंग कर लेंगे इस प्रकार से। तो हमारी जो मार्किंग है वो कंप्लीट हो गई। और इसके बाद अब हमें क्या करना हो, इस पर भी यहाँ पर जो सभी हैं वो छेद करने होंगे। तो ये जो जिससे हम छेद कर रहे हैं, ये हमने एक स्टील वायर से एक पोकर टाइप बनाया है, जिसको तीन फुट से हमने उसको घिस के कंप्लीट किया है, तो उससे आसानी से होल हो जाते हैं, गर्म भी नहीं करना पड़ता। तो देखिए अब जो बोर्ड है वो हमारे स्क्रू लग के कंप्लीट हो गया है, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। अब एक एक सॉकेट से हमारा एक एक स्विच कंट्रोल करेगा और एक इंडिकेटर का हमने इसमें यूज़ किया है। तो देखिए यहाँ पर एक हमने होल कर लिया है, जो मेन सप्लाई के जो वायर आए वो यहाँ तक अंदर तक आ जाए तो उतना ही हमने होल किया है। तो ये दो वायर हैं वो न्यूट्रल फेस की सप्लाई है, वो हमारे इस बोर्ड के अंदर आ गई है। और अब हमें क्या करना होगा, जो सबसे पहले इंडिकेटर है, इंडिकेटर को हम डायरेक्ट लाइन में यूज़ कर रहे हैं, न्यूट्रल फेस देना होगा हमें इसमें, जिससे जब भी हमारी बोर्ड में सप्लाई आ जाए तो वो इंडिकेटर हमारा जल जाए। तो देखिए हमने फेस को कनेक्ट कर लिया है वहाँ पर, और ये वाला जो वायर है वो फेस के लिए हम ले रहे हैं। तो देखिए पहला स्विच और इंडिकेटर्स में कनेक्ट करेंगे, जिससे जो इंडिकेटर में जो हमारी मेन सप्लाई आ रही है तो इंडिकेटर से मेन स्विच में हमारी सप्लाई आ जाए, दूसरा जो पहला वाला स्विच है उसमें सप्लाई आ जाए, और उसके बाद जो हमारा दूसरा स्विच लगा हुआ है उसमें सप्लाई देनी है, और तीसरा स्विच लगा हुआ है उसमें सप्लाई देनी है। तो जो स्विच होता है उसमें फेस सप्लाई ही आती है, उसमें कभी न्यूट्रल नहीं आता है स्विच में। तो देखिए इस प्रकार से हमें स्विच में सप्लाई देनी होगी। तो तीनों स्विच हैं उसमें हमारी जो सप्लाई है वो आ जाएगी। तो हमने तीनों बोर्ड जो स्विच हैं उसमें सप्लाई को दे दिया है। और इसके बाद हमें क्या करना होगा, जो न्यूट्रल है यहाँ पर देखिए ये न्यूट्रल वायर लेंगे हम इस प्रकार, जैसे हमने फेस को कनेक्ट किया है तो उसी प्रकार से हमें न्यूट्रल को भी कनेक्ट करना है। तो देखिए ये जो न्यूट्रल कनेक्ट होता है वो सॉकेट में कनेक्ट होता है हमारा। तो हमें सभी सॉकेट के न्यूट्रल पॉइंट में न्यूट्रल देना होगा। तो सबसे पहले हम इंडिकेटर में न्यूट्रल लगाएंगे, वहाँ पर हमारी मेन न्यूट्रल आ रहा है तो वहाँ से इसको कनेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद जो पहली सॉकेट लगी हुई है उसमें न्यूट्रल पॉइंट रहता है, मार्किंग रहती है, जहाँ पर उसमें मार्क हो वहाँ पर लगा दें। और क्योंकि इससे जो फेस होता है वो हमें हमेशा राइट साइड में देना होता है सॉकेट के। आप जिस तरह से यूज़ करें उस तरह से कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसको जो फेस होता है वो जब हमारी सॉकेट सीधी हो तो उसके राइट साइड में हमारे फेस आना चाहिए। तो देखिए सभी तीनों जो सॉकेट हैं उसमें न्यूट्रल को कनेक्ट कर लेंगे। तो ये जो न्यूट्रल है वो हमारा सभी में कंप्लीट हो गया, कनेक्ट कर लिया है हमने। तो देखिए अभी जो न्यूट्रल है वो कनेक्ट हो गया है और जो फेस है वो कनेक्ट हो गया है। अब हमें क्या करना है, स्विच के द्वारा जो सॉकेट है उसको फेस देना है। तो उसके लिए हम एक वायर्स का टुकड़ा लेंगे, वायर के छोटे छोटे टुकड़े करने पड़ेंगे।
तो इसको पहले जो पहला स्विच है उसमें कनेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जो पहली सॉकेट है तो इस स्विच से जो ये वाली सॉकेट है, हमारी पहली सॉकेट है, ये कंट्रोल होगी। तो इस स्विच को जब ऑन ऑफ़ करेंगे तो हमारे ये स्विच ऑन ऑफ़ होगा। तो इसी प्रकार से हमें दूसरी सॉकेट को भी सप्लाई देनी होगी, फेस सप्लाई देनी होगी। तो हम इसके बाद दूसरे स्विच से कनेक्ट करेंगे और दूसरे स्विच से कनेक्ट करके जो हमारी दूसरी सॉकेट है उसमें कनेक्ट करेंगे। और इसी प्रकार से हमें तीनों सॉकेट में सप्लाई को देना होगा। तो हमारे दो सॉकेट है उसमें सप्लाई पहुंच गई है और हमें तीसरी सॉकेट में भी सप्लाई दे देनी होगी। तो इस प्रकार से आप जितने भी सॉकेट लगाना चाहते हैं, स्विच लगाना चाहते हैं, उस उतने लगा सकते हैं। और इसके कनेक्शन हैं वो इसी प्रकार से होते हैं, इसमें कोई अलग नहीं होता है, जितने आप लगाना चाहें लगा सकते हैं। आप एक स्विच से भी तीनों सॉकेट को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमने अलग अलग सबको कंट्रोल किया है। तो देखिए अब ये जो है वो है हमारे अर्थिंग पॉइंट है, लेकिन हमारे यहाँ अर्थिंग नहीं है तो हमने इसका यूज़ नहीं किया है। अगर आपके यहाँ अर्थिंग है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने फेस सप्लाई आई हमारी और हम हमने वहाँ से पहले स्विच है जो उसमें दी, उससे उठा के हमने दूसरे वाले स्विच में दी और उससे उठा के हमने तीसरे वाले स्विच को फेस सप्लाई दे दी है। तो इसके बाद अब न्यूट्रल मेन न्यूट्रल आ रहा, उसके बाद पहले सॉकेट में हमने न्यूट्रल को दिया और उसके बाद यहाँ से देखो मार्क रहता है वहाँ पर, और इसके बाद दूसरे सॉकेट को न्यूट्रल दिया और इसके बाद हमने तीसरे सॉकेट को न्यूट्रल दे दिया है। तो हमारी जो न्यूट्रल फेस की सप्लाई है वो कंट्रोल कंप्लीट हो गई है। और इसके बाद हमने जो स्विच से हमें सॉकेट को कंट्रोल करना है तो उस स्विच से हमने सॉकेट को कंट्रोल किया है। तो तीनों स्विच के जो है वो हमने तीनों सॉकेट में सप्लाई को दे दिया है। तो हमारे एक स्विच से एक सॉकेट कम चालू हो गई। तो देखिए इस प्रकार से इसके कनेक्शन हो गए हैं कंप्लीट। इसके बाद हमें क्या करना होगा, इस सीट को इसमें फिक्स करना होगा। तो इस वायर को हम बाहर निकालेंगे और मार्क करेंगे कि हमें कहाँ कहाँ पर इसके लिए स्क्रू लगाने हैं, जिससे हम इसमें स्क्रू इसलिए लगाएंगे जिससे हमारा कोई भी सॉकेट कभी हमें चेंज करना है, ख़राब हो जाता है, तो उससे हम स्क्रू को खोल के चेंज कर सकते हैं। तो इसके बाद हमने फिर से इससे होल करने होंगे जहाँ पर मार्किंग की है, जिससे हम सभी जगह आसानी से होल हो जाएंगे। फिर जो स्क्रू हैं वो आसानी से लकड़ी में कस जाते हैं। तो देखिए हमारे पास ये स्क्रू है छोटे वाले, तो आपके पास भी रहते होंगे, किसी सामान में निकलते हैं तो इसको आप संभाल के रख लिया करें। इसी प्रकार हम भी करते हैं, जो भी यूज़ का मटेरियल होता है उसको हम संभाल के रख लेते हैं इसी प्रकार से। तो देखिए यहाँ पर हमने सभी जहाँ जहाँ पर होल किए हैं वहाँ पर हम सभी स्क्रू को लगा लेंगे, जिससे ये बिल्कुल मजबूत हो गया। हम इसमें चिपका भी सकते हैं लेकिन वो इतना मजबूत नहीं होता है, ख़राब हो जाता है, दिखाने का सही रहता है, लेकिन ये आपका मार्केट से भी मजबूत है। तो देखिए अब हमने सप्लाई को कर लिया है ऑन, तो हमारी जो सप्लाई है वो इंडिकेटर में आ गई है। तो हमारा जो बोर्ड है उसको हम चेक कर लेंगे। तो सभी सॉकेट्स को हम चेक करेंगे स्विच को ऑन ऑफ करके कि हमारी सभी जगह सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है।
तो देखिए दोस्तों, हमारा जो extension board है वो कंप्लीट हो गया बनके। तो देखिए दोस्तों, इतना ये मार्केट से भी मजबूत है और इस प्रकार हमने यहाँ पर पेपर चढ़ा दिया है, साइड में लकड़ी ना दिखाई दे, तो इससे बहुत अच्छा लग रहा है। और बैक साइड भी ये मजबूत हो गया है, कहीं से कुछ भी जाने वाला नहीं है इसमें ना। आप इसको कितना भी लंबा वायर यूज़ करके कहीं भी ले जा सकते हैं और काम कर सकते हैं। दोस्तों कैसा लगा हमारा आज का वीडियो? अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। क्योंकि हम इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस और सोलर प्लांट के मेंटेनेंस से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं जो आपके बहुत काम आ सकती हैं।